हेलो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ खुजली से बहुत ही परेशानी आ रही है सभी लोगों को। तो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी कुछ घरेलू उपाय जिनका उपयोग करके उनसे आप राहत पा सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी, अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको आगे भी हेल्थ रिलेटेड ऐसे ही उपाय घरेलू मिलते रहेंगे। तो नंबर पहला है नींबू और मीठा सोडा। इसका उपयोग आप नहाने से 20 मिनट पहले आधा कप पानी में घोल कर इसका लेप अपने शरीर पर लगा लीजिए, जो पानी का घोल बनेगा, और 20 मिनट बाद आप नहा लीजिए। आपको अपनी खुजली से बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगा। तो दूसरा जो हमारा है वो है नीम। नीम भी हम सुनते आ रहे हैं, बहुत ही गुणकारी है, हमारी नानी दादी यूज़ करते आ रहे हैं। इवन आप यहाँ पर नीम का अगर खाली पेट पानी पीते हो ना तो आपको खुजली से बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। लेकिन थोड़ा वो कड़वा होता है, अगर आप वो नहीं पी सकते तो आप क्या कर सकते हो, नीम की पत्तियों में को गर्म पानी में भिगो कर रख दीजिए 10-15 मिनट के लिए। तो बाद में आप उस पानी के साथ नहा लीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। और तीसरा जो हमारा है वो है नारियल का तेल। नारियल का तेल भी काफ़ी बीमारियों से हमें बचाता है। नहाने के तुरंत बाद आप दिन में 2 से 3 बार इस नारियल के तेल को अपने शरीर पर लगा लीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगा। और चौथा जो है वो हमारा है चंदन का लेप। चंदन भी बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर को ठंडक देता है। जहाँ पर भी आपके दांत, खुजली, खारिश होती है वहाँ पर आप अपने शरीर पर चंदन का लेप लगाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। आशा करती हूँ आप दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ आप भी इसका यूज़ करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए।
Thank you for watching.